जिला महराज या नौतनवा बलाग के धोरारा गाउ में पिछले एक साल से मन्रेगा मजदूरों का बुक्तान नहीं हुआ था, जिस पर मैंने वीडियो बनाया था करीब इसी दिसंबर महीने में काम किये थे, अविले साथ, उसके बाद अब तक पैसा हमको नहीं मिला क्रहशत है, पैसा नहीं मिला पयदान से बोले हम के हमारा पैसा दो, बोलता है भी बजट नहीं आया , बजट नहीं हुआ हुआ है, था हम अपाने घर से देंगे कि इस लोग रहाल गए हांके तोने में नौ दिन के हमार पैसा ना मिलने से अतना परिशानी वा कि लेकन के नहीं सुधे पढ़ाय हो पाओता ने हमन के रासन के रासन अगर दुकान से उधार लाओ लगे लिए दुकान दारो उल्टा सिधा बोला ला यह सब हमन के दिक्कत वा हम यह चाहा थी हमार पैसा मिला हमरे लेकन के परिशानी दूर हो जाई हमार परिशानी दूर हो जाई मेरे हां समस्या है मनरेगा में काम हुआ है और पैसा उसका पुरा भुकतान ने हुआ है काम था मिट्टी फिखना था कितने दिन तक काम हुआ था 21 तो आपको भुकतान ना मिले से आपको कुछ समस्या होती है पैसा होता तो राशन हम लोग खरीद के लाते हैं खाते हैं दवा होता है बच्चों की पढ़ाई होती है घर खर्च में लगता दिक्कत नहीं होती वीडियो बनाने के बाद उस वीडियो के माध्यम से समधाय में जागरू के यां संगठित कर उनके सायोग से बदलाव लाप आई आप कहां का समझ से थी हमारे यही समझ से थी हम लोग एक कैश दिन काम के थे जिसमें नौ दिन का हम लोग का प्यमेंट रुक गया था इसलिए रीना जी आई उनसे हम लोग बोले तो एक वीडियो रिकार्डिंग की वीडियो रिकार्डिंग करने के बाद फिर तहसील में गए वो लोग मेरे सासुमा के लिए कर वहां तहसील दिवस था तस्दील दिवस में वहां पे लोग दरखास होगा, डाले, उसके पंद्रे दिन बाद पैसा मिल गया हम लोगों को, उससे हम लोगों बहुत खुश हैं आपके साथ कितने लोग का भुक्तान हुआ है? बीस लोगों का मेरी समस्य आये थे कि हम लोग मनरेगा में काम किये थे, 21 दिन काम किये थे, तो 9 दिन का मजदूरी नहीं मिला था, एक साल से रुका हुआ था रिना जी आए उसके बाद वीडियो बनाई उसके बाद हम मीटिंग किये मीटिंग करने के बाद हम लोग तहसील दिवस में गए उसके बाद वहाँ पे जाने से पंदरा दिनों के बाद हम लोगों का पैसा भुकतान हो गया मैं चाहती हूँ कि इस वीडियो के माध्यम से समधाय को संगठितेवं जागरूप करके उनकी स्वायोग से मैं बदला लाती रहूँ मैं रिना जिला महराज गन्ज उत्तर परदेश इंडिया नहट के लिए झाल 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 झाल